Jis desh mein ganga behti hai को उन्नीस सौ बासठ में बेस्ट फिल्म के लिए सम्मानित किया गया था। इस फिल्म में राज कपूर, padmini और प्राण ने अहम भूमिका निभाए थे। राजू राज कपूर को एक अनाथ और मिलनसार गरीब शख्स दिखाया गया है जो अपनी रोजी रोटी गाना गाकर कमाता है। एक दिन वो एक घायल आदमी की मदद करता है जो हकीकत में एक डकैत होता है। आगे हम देखते हैं कुछ दिनों बाद उसका अपहरण हो जाता है, लेकिन बाद में उसको पता चलता है कि जिस घायल व्यक्ति को उसने मदद की थी हकीकत में वो एक डाकू गिरोह का मुखिया था।
यही है मेरी जान बचाने वाला।
यह मुखिया राजू का अच्छा ख्याल रखता है और अच्छा सलूक भी करता है और उसे अपना मानता है। डाकू गिरोह की बेटी कम्मो padmini राजू से दिल लगा बैठती है। कम्मो और डाकू मुखिया राजू को विश्वास दिलाते हैं कि वो एक अच्छे लोग हैं और दौलत का बंटवारा सभी डाकू मिलकर एक साथ करते हैं। एक दिन एक लूट के दौरान डाकू गिरोह के लोग एक नए शादीशुदा जोड़े की हत्या कर देते हैं। राजू इस बात का विरोध करता है और पुलिस के पास चला जाता है और साथ ही वो गिरोह छोड़ देने का फैसला भी करता है।
पाँव पड़ता हूँ, आप राजगढ़ वालों की रक्षा कीजिए।
तो यहाँ डाकू गिरोह में एक डाकू राका प्राण मुखिया की हत्या कर देता है और अपनी हुकूमत जमाता है।
ऐसे सरदार का ना होना ही बेहतर था।
वो कम्मो से जबरदस्ती शादी करना चाहता है। राजू पुलिस की मदद लेता है ताकि वह उनको और उनके गुनाह करने और अपराधी बनने से रोक सके और उन्हें आत्मसमर्पण करवा सके, लेकिन उसकी कोशिश नाकाम साबित होती है जब पुलिस उन्हें गिरफ्तार करने के बजाय उन्हें मार देती है और उसके डाकू दोस्त मार दिए जाते हैं।
उजड़ गया ना मेरा घर संसार।
उसे हैरानी होती है कि पुलिस अपराध रोकने के लिए इतने नीचे कैसे गिर सकती है। फिल्म के लास्ट में हम देखते हैं कि राजू की बात मानकर पुलिस सभी बचे डाकू गिरोह के फैमिलीज को जीवन सुधारने का एक मौका देती है
कानून इन सबको एक सच्ची दया भी देगा।
और यह फिल्म यहीं खत्म होता है। यह फिल्म आचार्य विनोबा भावे और जयप्रकाश नारायण की कोशिश पर आधारित है, जिन्होंने बहुत से डाकू को सुधार कर सही दिशा दिखाई और उनको समाज के मुख्य धारा में वापस लाया। सो दोस्तों, मिलते हैं अगले एपिसोड में। Till then do like, share and subscribe my channel. See you soon.